दोस्तों नमस्कार। I hope कि आप लोग सब सुरक्षित होंगे, जितने लोग ये वीडियो देख रहे हैं। तो आज मैं वीडियो बनाने का मेरा मकसद ये है कि अभी एक दिन पहले एक दुर्घटना मैंने देखा आ, सोशल मीडिया पे कि एक गाड़ी का दरवाज़ा अचानक से खुला, ऐसे अचानक से, और पीछे से एक स्कूटी पे एक लड़का आ रहा था जो अचानक से दरवाजे से टकराया और वो वहीं गिर गया और उसको सिर पे चोट लगा और सिर पे चोट लगने की वजह से उस पर लिखा हुआ था कि उसकी डेथ हो गई। तो ऐसे दुर्घटना हम आए दिन देखते हैं, अचानक से दरवाज़ा खुलता है और हम टकराने से बच जाते हैं। बहुत लोगों के साथ ऐसा हुआ भी होगा। तो अगर हम पैदल आ रहे हैं तो दरवाज़ा खुलता है तो हम अपने आप को संभाल सकते हैं, लेकिन अगर बाइक से, स्कूटी से अगर हम तेज़ी से आ रहे हैं तो उस समय पे संभाल पाना ना के बराबर है, मुश्किल है, नामुमकिन है। तो उस केस में क्या होता है कि वो टक्कर लगना ही लगना है और दोष किसको हम देंगे वो तो बात की बात है, लेकिन जब वो दुर्घटना हो जाती है तो उस टाइम पे अगर कोई हेलमेट पहनता है तो उस केस में क्या होगा कि चोट लगने की संभावना कम होगी, हेड इंजरी नहीं होगी, क्योंकि as you know that head is the CPU of our body. आपको पता होगा अगर हमारा सिर चोट नहीं लगा, सिर अगर हमारा सेफ है तो बाकी कहीं भी चोट लगे तो उतना मुश्किल नहीं होता है जितना कि सिर पे चोट लगने से। दुर्घटना में अगर सिर पे चोट आती है तो इलाज भी मुश्किल है और ऑन the spot death भी हो सकती है। तो इसीलिए आप लोग, आ, हम एज अ सेफ्टी प्रोफेशनल मैं ये चीज़ बार बार बोलता हूँ। दूसरी चीज़ ये है कि एक जब हम शर्ट पहनते हैं तो सारे बटन हम खुद लगा लेते हैं। जब हम पैंट पहनते हैं तो हम अपने पैंट की जिप लगा लेते हैं। क्यों? क्योंकि ये हमारे आदत में शामिल है, हम ऐसे पहनते ही हैं और हमको ये आदत है। तो ठीक उसी प्रकार अगर हम जब भी बाइक की चाबी लेते हैं, जब बाइक हम स्टार्ट करने वाले होते हैं तो एक आदत ही बना लें कि हम हेलमेट पहनेंगे। तो जब हम कहीं बाहर जा रहे हैं तो बाइक के साथ हमें हेलमेट याद रहेगा, क्योंकि जब भी हम बाइक से जाते हैं तो हेलमेट हमारे हेड को प्रोटेक्ट करता है, इसीलिए क्योंकि वो हमारा सीपीयू है। जैसे कंप्यूटर में सीपीयू होता है, ठीक वैसे ही हमारा जो हेड है वो सीपीयू है, तो ये हमें प्रोटेक्ट करता है। इसीलिए ये अपनी खुद की सुरक्षा के लिए है। अगर आप खुद की सुरक्षा का ध्यान रखते हैं तो सेफ रहेंगे, अगर नहीं ध्यान रखते हैं तो कभी भी दुर्घटना हो सकती है। साल में तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं, तो अगर तीन सौ चौंसठ दिन आप सेफ रहते हैं और इकतीस दिसंबर को किसी के साथ दुर्घटना हो जाती है तो एक जनवरी को पिकनिक का प्लान होगा? नहीं होगा, क्योंकि जब भी दुर्घटना होगी तो पूरे घर में तबाही मच जाएगी और सबकी हालत ख़राब रहेगी। तो इसीलिए मैं ये चीज़ बोलता हूँ बार-बार, खुद की सुरक्षा के लिए हमें ये खुद एक कल्चर कल्टीवेट करना चाहिए अपने घर में और अपने आस पड़ोस में, समाज में, ताकि हम सुरक्षित रहें। जब हम ये चीज़ फॉलो करना शुरू करेंगे तो हम सेफ रहेंगे। Thank you. जय सुरक्षा।